हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल इजी निटिंग क्लासे तो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोग अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे तो देखे का फ्रेंड्स एक बुनाई डिजाइन लेकर आई हैं बहुत आसान बुनाई डिजाइन है इसको बेगनर्स बह कंप्लीट हो जाता है सौरी चारों सलाइएं ध्यान से देख लिए जेगा बुनाई डिजाइन बहुत आसान है बिगनर्स बहुत आसानी से इसको बना सकते हैं और एक भी सला इसकित मत कीजेगा फ्रेंड्स ठीक है तो चलिए फिट देखे इसको किस तरह से बनाएंगे तो देखे पहला फंदा जो है और नॉर्मल भूल मैंने यहां पे लिए है जो लोग पूछना चाहते हैं दस नंबर की सलाइएं लिए है तो यहां देखे पहला फंदा मैं सीधा बनूंगी ठीक है इसके बाद यहां से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा यह यह तीन फंदा से हम तीन फंदे बनाएंगे इस तरह से देखिए एक फंदा हो गया धागा घुमाया दो हो गया अब यह तीन ठीक है अब इसको गिरा देंगे अपनी तरह लाएंगे दो फंदे उल्टे वान ये जो पाँच फंदे हमने बनाए बस यही बारबार रिपीट करते हुए जाएंगे धागा पीछे लेकर जाएंगे फिर से बनाएंगे देखिए इन दौनों को हम पहले ट्विष्ट करेंगे देखिए ऐसे और ये सबीच वाला फंदा हम सेकेंड वाला ऐसे लगा देंगे आगे अब इन तीनों फंदों को हम इन का एक बनाएंगे एक फंदा हो गया धागा लप्लेटा दो हो गया और ये तीन हो गया ठीक है अब फिर से धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे वान तू लास्ट में देखो तीन फंदे और एक एज स्टिच से जाएगा तो वही डि ये देखिए ऐसे अब एक जाली बनाएंगे और फिर से बनाएंगे इसे एक फंदा सीधा ये देखेंगे अब देखिए अब हम आगए अपनी सेकंड रोप है रॉंग साइट से यहाँ पहला फंदा स्लिप कर लेंगे इसके बाद यहाँ से रिपीट पैटन स्टार्ट करे दागा पीछे दो फंदे सीधे ये जो पाँच फंदे हमने बनाएं बस यही बार बार रिपीट करेंगे दागा देखिए अपनी तरफ ले आएंगे तीन फंदे उल्टे वाण दागा पीछे दो फंदे सीधे दागा पीछे दो फंदे सीधे दागा पीछे एक एज स्टिच को भी उल्टा ही बनाएंगे क्योंकि रॉंग साइट से अब देखिए यह हमने दो सलाईयां बनाके कंप्लीट कर लिए ठीक है अब हम आगए अपनी थर्ड रोप है जो कि फ्रेंट साइट से है पहला फंदा स्लिप करेंगे यह जो तीन फंदे जिस पे हमने यह डिजाइन डाला था फंदा ट्विस्ट करके तीन से तीन फंदे ब बनाएंगे 1, 2, 3 इसके बाद जो दो फंदे हम उल्टे बना रहे हैं वो अल्वेज उल्टे ही बनेंगे सीधी तरफ से यह देखिए दो उल्टे बस यह जो पांच फंदे हमने इस रोपे बनाए सेम यही रिपीट करेंगे तीन फंदे सीधे 1, 2, 3 धगा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे 1, 2 धगा पीछे तीन फंदे सीधे 1, 2, 3 एज स्टिच को हम सीधा बना लेंगे ऐसे अब हम आ गए अपनी रॉंग साइड से ठीक है पैटन कीए हमारी फोर्थ रो है पहला फंदा सिलिप करके तीन फंदे उल्टे बनाएंगे यह वाली रो बिल्कुल रो से सेकेंड की तरह बनेगी देखिए तीन फंदे उल्टे और दो फंदे सेदे अगर आप लोगों ने मेरा जो दूसरा चैनल है मेकप बाला वह अभी तक नहीं देखा तो एक बाद जाके देखिए बहुत अच्छी ची वीडियो बनाती हूं में वहां पर लिंक डिस्क्रिप् सकता है कि मेरे उस चैनल पर आपको मिल जाए तो एक बाद जाके देखिएगा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो देखिए इस तरह से ये उल्टा बना लिया पंदा और गाईज क्या कहते हैं उस चैनल को आप सब्स्राइब कीजेगा आप लोगो को मेरे वीडियोज पसंद आते हैं तो प्यार सपोर्ट दीजेगा अपना देखिए ये चार सलाई हैं जो हमने बनाई यही सेम बनानी है पहली सलाई फिर से बताती हूं पहला फंदा स्लिप करेंगे और यह देखिए तीन फंदे से तीन फंदे बनाएंगे इस तरह से देखिए तरफ लेकर आएंगे दो फंदे ओल्टे वान दागा पीछे लेकर जाएंगे देखिए फिर ये तीन फंदे इनको ट्विस्ट करेंगे इस तरह से और तीन फंदे से इस तरह से हम एक पर घुमाया जाग धागा और फिर एक बाल इस तरह से बना लेंगे धागा अपनी तरफ दो फंदे ओल्टे वान दागा पीछे अब देखिए दो फंदे फिर से हम चुष्ट करेंगे ऐसे तीन फंदे से तीन फंदे एक दो एक फंदा सीधा यह देखिए फिर्स्ट और कम्प्लीट हो गई इसी तरह से सेकेंड रो भी आप बनाएंगे एक फंदा देखिए एक फंदा स्लिप करेंगे तीन फंदे उल्टे दो फंदे सीधे तीन पंदे उल्टे दो फंदे सीधे ठीक है अफिर जब आप धर्ड रोप्ते आएँगे तो यहां पर देखें एक फञाण स्लीप करके तीन पंदे सीधे दो फंदे उल्टे सेम रो फोर बनाएंगे जैसे मैंने बताया है आपको तो तीन फंदे उल्टे दो फंदे सीधे इसी तरह से बनाती हुए जब आप जाएंगे तो यह डिजाइन पैटर्न देखिए इस तरह से बनके आएगा जब आप ज्यादा फंदों पर बनाएगे बहुत उसुरत बहुत प्यारा ट्राइ कीजिएगा एक बार अपने एक्सपी ब्लैंकेट कैप कहीं भी डालिए बहुत ही खुशूरत अमेजिंग बनके आएगा एक पर आप ट्राइ कीजिए इसी तरह से केबल की तरह वर्टिकल में चलता है बहुत सुन्दर भी लगता है तो बनाना जरू शेयर करना सभी लोगों के साथ कॉमेंट करके बताईएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया है तो रिक्या कहते हैं इसके बगल में जो बेल बटन है उसे आल पर प्रपैस कर द क्याएं पे थादी जोगों 0 existe कि बबडें अनल चीजेगा यह कहते हैं तनी सिसमने on 0